Hello friends, Khushi knitting creation में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम ये फुल स्वेटर बनाना सीखेंगे। ये इसका फ़र्स्ट पार्ट है जो हमने आपको दिखाया है और इसमें हम आपको नेक्स्ट पार्ट में आपको इसमें गला बनाना, बाजवे बनाना भी सिखाएँगे। और ये देखिए चेस्ट साइज़ देखें तो हमने ये थर्टी साइज़ का बनाया है और देखिए कितना प्यारा हमारा ये पैटर्न बना हुआ है। केबल डालकर हमने इसे बनाया है। और देखिए जो ये रो हमने बनाई है साइडों में, ये भी हमने क्रोशिया से बनाई है। देखिए कितनी प्यारी हमारी ये रो बनी है और बना हुआ बहुत ही प्यारा लगता है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको पसंद आएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए वर्धमान की हमने ये नॉर्मल वूल ली है और देखिए ये क्रोशिया वाली वूल है और हमने यहाँ पर देखिए ये नाइन नंबर का क्रोशिया लिया है। देखिए ये वाला। अब हम इस पर बनाना स्टार्ट करेंगे तो चेन बना लेते हैं। देखिए लूप बनाएँगे और चेन बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस। देखिए चौबीस हमने चेन बना ली है। अब हम दो चेन और एक्स्ट्रा बनाएँगे। एक, दो धागा लेंगे और हम यहाँ पर देखिए थर्ड चेन के अंदर single crochet, sorry half double crochet बनाएँगे। हाफ डबल क्रोशिया में हम देखिए इन तीनों धागों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारा एक बन गया। नेक्स्ट चेन में जाएँगे, फिर से तीनों का एक करेंगे, फिर से नेक्स्ट चेन में जाएँगे, तीनों का एक करेंगे। तो इस तरह से बनाते हुए हम अपनी ये रो कंप्लीट करेंगे। और जब हम रॉन्ग साइड में आएंगे तो रॉन्ग साइड से भी हम इसी तरह से अपनी रो कंप्लीट करेंगे। हर एक चेन के अंदर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये दो रो बनाकर हम कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए इस तरह से, इस तरह से बनाते हुए हम दो रो कंप्लीट करेंगे, एक रो ये और एक हम रॉन्ग साइड से बना लेते हैं। देखिए दो राउंड हमने बनाकर कंप्लीट किए हैं और देखिए कंप्लीट करने के बाद ये देखिए कुछ इस तरह से आए हैं। अब हम इन्हें देखिए डिवाइड करेंगे। तो हम स्टार्टिंग के आठ डबल क्रोशिया और लास्ट के आठ डबल क्रोशिया को छोड़ेंगे, सॉरी हाफ डबल क्रोशिया है। तो इनमें देखिए हम करेंगे, ये हमारी फर्स्ट चेन है जो हमने टू की चेन बनाई थी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। यहाँ पर ये हमारा आठ हुआ है तो यहाँ पर हम एक मार्कर लगाएंगे। देखिए मार्कर के लिए हम यहाँ पर दूसरी वूल लगाएंगे। ये हमारा आठवीं चेन है और आठवीं चेन के अंदर हमने इस तरह से वूल को लगाया है। अब फिर से देखिए यहाँ से भी हम आठ चेन काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ, आठ हो गई ये हमारी। तो यहाँ पर भी हम मार्कर का निशान लगाएंगे।
अब देखिए बीच में हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आठ चेन हमारे पास ये बीच में बची है। अब हम इस पर बनाएंगे और अब देखिए यहाँ पर पहले हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, टर्न करेंगे और देखिए इस डबल क्रोशिया को हम स्किप करेंगे जिसके ऊपर हमने ये देखिए थ्री की चेन बनाई है, इस वाले को हम स्किप करेंगे। देखिए इस वाले को हम स्किप करेंगे, ये वाला जो हमारा है, और नेक्स्ट पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ट्रिपल क्रोशिया के लिए देखिए हम दो बार धागा लेंगे, ये हमने दो बार धागा लिया है और ये वाला जो हमारा देखिए ये हमने छोड़ दिया जो हमारी थ्री टू की चेन थी, और इसे नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया को हम सॉरी हाफ डबल क्रोशिया को उठाएंगे और ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए अब हमारे पास ये चार धागे हैं, एक दो में से एक बार निकाला, फिर से दो में से निकाला और फिर से दो में से, तो ये एक बार हमारा बन गया। अब हमें यहाँ पर चार बार धागा लेना है, चार लूप बनाने हैं, तीन बार हम धागा लेंगे। ट्रिपल क्रोशिया में हम दो बार धागा लेते हैं, अब हम एक बार और लेंगे तो ये चार हो जाएंगे। देखिए दो तीन हो गए और एक ये हमारा चार हो गया। अब हम बनाएंगे, देखिए पहले ये दो चेन को हम दो हाफ डबल क्रोशिया को स्किप करेंगे, एक दो, और तीसरे में हम यहाँ पर देखिए बनाएंगे इस तरह से। पहले दो धागों में से निकालेंगे, फिर से दो धागों में से निकालेंगे, फिर से दो धागों में, और ये लास्ट में भी हमने कंप्लीट किया। इसी तरह से फिर से हम तीन बार धागा लेंगे। देखिए तीन बार लूप ले लिया है। अब हम ये फोर्थ है हमारा, दो हमने यहाँ पर छोड़े थे, एक में हमने बना लिया थर्ड और ये हमारा फोर्थ है। फोर्थ में हम यहाँ पर बनाएंगे एक दो तीन और ये चार। फिर से दो बार, ये तीन बार हमने देखिए धागा लिया। अब हमने जो ये छोड़ा था, दो ये हमने छोड़े थे हाफ डबल क्रोशिया, तो पहले वाले में हम बनाएंगे, पहले वाले में हम इसी तरह से बनाएंगे, दो धागों में से निकालेंगे, फिर से दो धागों में से, फिर लास्ट में दो, और ये लास्ट में भी हम दो बार में से, फिर से तीन बार धागा लेंगे। और अब ये जो हमारा सेकंड है, जो यहाँ पर बचा हुआ है सेकंड, अब हम इस पर बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से दो धागों में से लेंगे, फिर से दो, फिर से दो और लास्ट में दो। अब देखिए ये हमने देखिए ये इस तरह से हमारे बनकर आई है केबल, ये हमारे देखिए केबल बन गई है इस तरह से। अब हम यहाँ पर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। दो बार हमने धागा लिया है, जो हमारा ये लास्ट वाला ये जो बचा हुआ है इस पर बनाएंगे।
एक बार, दो, तीन, फिर से हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे नेक्स्ट में। ये देखिए लास्ट में हमारे पास तीन बचे हैं तो इन पे हम बनाएंगे। तीन पे हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया एक, देखिए ये हमने आठ डबल ये हाफ, आठ हाफ डबल क्रोशिया हमने लिया था। पहले पर हमने देखिए ये थ्री की चेन बनाई थी, फिर हमने यहाँ पर ट्रिपल क्रोशिया बनाया एक बार, फिर हमने ये चार चार हाफ डबल क्रोशिया के ऊपर हमने ये बनाई, केबल बनाई, और फिर तीन बचे थे तो इन पर हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया। तो ये टोटल हमने आठ बार ये हमने यूज़ किए हैं अपनी चेन। अब हम देखिए इस पर धागा लेंगे। देखिए आठवीं चेन पे हमने ये निशान लगाया था, ये हमारी आठवीं चेन है, इस पे निशान लगाया था, तो इसे हम छोड़ देंगे और नेक्स्ट चेन में, ये जो हमारी नेक्स्ट चेन है इसमें हम देखिए इस पर हम अब ये नाइन्थ चेन है हमारी, नौवीं चेन के अंदर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से हमने नौवीं चेन के अंदर हाफ डबल क्रोशिया बनाया। अब हम बनाएंगे दसवीं चेन में। तो ये देखिए ये हमारी नौवीं है, नौवीं को हम छोड़ देंगे और दसवीं में हम, ये देखिए ये दसवीं है, दसवीं में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो धागे को थोड़ा सा लूज़ रखेंगे, देखिए यहाँ तक इसके बराबर लेके आएंगे, इतना हमने लूज़ धागा रखा है, इसे हम कंप्लीट करेंगे इस तरह से। देखिए ये बन गया। अब फिर से एक चेन को हम ये छोड़ देंगे जिसके ऊपर हमने ये डबल क्रोशिया बनाया, इसे छोड़ेंगे और नेक्स्ट चेन में हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर से धागा लेंगे जिसके ऊपर हमने देखिए इस चेन में हमने ये देखिए यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बनाया था, इस पर हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया। अब इस पर नेक्स्ट में हम ये बनाएंगे डबल क्रोशिया, थोड़ा सा लूज़ करके बनाएंगे। देखिए इस तरह से। फिर से नेक्स्ट चेन में जाएंगे, हाफ डबल क्रोशिया, फिर से नेक्स्ट चेन में जाएंगे, डबल क्रोशिया, इस तरह से। फिर नेक्स्ट चेन है, ये हमारी लास्ट है, देखिए ये लास्ट थी हमारी, इन पर हमने ये बना लिया है। अब फिर से देखिए यहाँ पर आ गए हैं, ये हमारी एट्थ चेन है, इसके अंदर ये एट्थ है, ये लास्ट है। अब देखिए यहाँ पर ये हमारी एट्थ चेन आ गई है, इसके ऊपर हमने यहाँ पर पहले तीन डबल क्रोशिया बनाया था, ट्रिपल क्रोशिया तो हम इसी तरह से बनाएंगे, दो बार धागा लेंगे और हम इसके ऊपर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए अब हम इस पर, ये जिस पर हमने धागा बांधा था यहाँ पर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये इसके नीचे है, तो यहाँ पर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, तीन बार बनाएंगे, एक बार बनाया, फिर से धागा लेंगे तो सेकंड चेन में बनाएंगे, ये दो हो जाएंगे हमारे, ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। दो बन गए और अब ये हमने थर्ड बनाया है। देखिए थर्ड हो गया। अब हम यहाँ पर फिर से ये जो हमने केबल बनाई थी से वही केबल अब हम बनाएंगे। यहाँ पर हम धागा लेंगे तीन बार। देखिए तीन बार धागा लिया है, पहले और दूसरे को छोड़कर हम तीसरे में बनाएंगे। देखिए अब हम ये, हमने यहाँ पर दो छोड़ दिए हैं, तीसरे पर हम बनाएंगे। देखिए पहले दो धागों में से निकालेंगे, फिर से दो धागों में से, फिर से दो और लास्ट में भी हम दो धागों में से निकालेंगे। फिर, फिर से तीन बार धागा लेंगे और अब ये हमारा फोर्थ डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर हम इस तरह से बनाएंगे। एक, दो, तीन और एक ये चार बार ये कंप्लीट हो गया है। अब देखिए जब हमने ये वाला बनाया था केबल, ये वाला बनाया था, तो इसमें हमने देखिए धागा लेकर इस तरह से बनाया था, यहाँ से उठाकर, आगे से उठाकर, लेकिन अब हम यहाँ पर पीछे से उठाएंगे। देखिए पीछे से इसे हम इस तरह से करेंगे आगे की तरफ, और देखिए ये दिखाई देगा हमारे, ये दो हमने छोड़े हैं, देखिए ये वाले दो, तो हम इसे उठाएंगे और बनाएंगे। पहले वाले को पहले दो धागों में से, फिर से दो, फिर से दो और लास्ट में दो। अब फिर से हम तीन बार धागा लेंगे और ये देखिए ये वाला हमारा बीच का सेकंड है, तो सेकंड को भी हम इसी तरह से बनाएंगे, दो धागों में से बनाएंगे, फिर से दो, फिर से दो और दो। अब देखिए इसे इस तरह से हम सीधा करेंगे, ये हमारे केबल कुछ इस तरह से आएगी। अब हम धागा लेंगे और देखिए यहाँ पर हमने जब स्टार्टिंग किया था तो एक बार हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया था, तो अब हम यहाँ पर भी ट्रिपल क्रोशिया एक बार बनाएंगे। देखिए ये जो एक बच गया है लास्ट में, इसके ऊपर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ये ट्रिपल क्रोशिया बनाया, सॉरी इसे हम कंप्लीट नहीं करेंगे। ट्रिपल क्रोशिया को यहाँ पर रखा, धागा लेंगे और ये देखिए जो हमारा ये लास्ट का है, ये जो हमने लास्ट का डबल क्रोशिया, इसके अंदर हम यहाँ पर सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे। जैसे स्टार्टिंग में हमने तीन चेन बनाई थी, इसी तरह से लास्ट में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और इन्हें हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। अब हम यहाँ पर दो चेन बनाएंगे, दो चेन बनाई, टर्न करेंगे और यहाँ पर हम हर एक चेन के अंदर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, ये दो, धागा लेंगे तीन, फिर से बनाएंगे चार, पाँच, छः, सात। देखिए ये टोटल हमारी आठ हो गई। एक तो हमने जो ये दो चेन बनाई है, एक इसे काउंट करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक और बचा है, इसे भी हम बनाएंगे तो ये टोटल हमारी आठ हो जाएंगे। ये हमारी आठ हो गई। अब फिर से जितने भी हमारे पास ये चेन दिखाई देंगे इनके अंदर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये बनाकर हम कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। और अब देखिए आगे हम इसमें पहले हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे। तीन चेन बनाया, टर्न करेंगे और देखिए जैसे हमने ये वाला पार्ट बनाया था सेम वैसे ही हम यहाँ पर बनाएंगे। यहाँ पर पहले हमने थ्री की चेन बनाई थी, फिर हमने सिंपल डबल क्रोशिया बनाया था और फिर हमने ये केबल बनाई, उसके बाद हमने ये तीन डबल क्रोशिया बनाया। अब जो ये हमने तीन ट्रिपल क्रोशिया बनाया है, देखिए ये वाला, अब वो हम यहाँ पर बनाएंगे और फिर हम ये केबल बनाएंगे और जो ये एक डबल क्रो ट्रिपल क्रोशिया और एक सिंपल डबल क्रोशिया, अब वो हम यहाँ पर बनाएंगे। इसे हम पल, पलट कर यहाँ पर लेकर आएंगे। वो कैसे, देखिए ये हमने थ्री की चेन बनाई, दो बार हम धागा लेंगे और यहाँ पर हम दो बार धागा लिया है, ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक हो गया, ये हमने एक ट्रिपल क्रोशिया बनाया, फिर से दो बार धागा लेंगे। अब देखिए ये जो दो डबल क्रोशिया है, ट्रिपल क्रोशिया है, इन्हें भी हम ट्रिपल क्रोशिया सिंपल बनाएंगे। एक बार बनाया और एक बार और बनाया। देखिए पहले यहाँ पर हमने तीन बनाए थे, अब हमने यहाँ पर देखिए तीन बनाए, एक दो तीन। अब हम देखिए इस पर कैसे बनाएंगे। ये देखिए तीन बार हम धागा लेंगे, ये तीन बार हमने धागा लिया। अब देखिए ये दो वाले हैं, इन्हें हम स्किप करेंगे और इन दो पर हम बनाएंगे। इन दो पर पहले बनाएंगे, पहले पर बनाएंगे इस तरह से, फिर से तीन बार धागा लेंगे और अब ये हमारा जो थर्ड है, फोर्थ है, सॉरी फोर्थ, दो हमने छोड़ दिए, ये थर्ड और ये फोर्थ, फोर्थ पे हम बनाएंगे। देखिए इस तरह से, देखिए ये बन गया। अब देखिए यहाँ पर जो ये हमारी गैप बन गई है, इसे हम किस तरह से कंप्लीट करेंगे, तीन बार धागा लेंगे, इसे हम इस तरह से पलट लेंगे। देखिए ये पलटने के बाद ये दो डबल क्रोशिया हमने, ट्रिपल क्रोशिया हमने छोड़ा है, इन पर हम बनाएंगे। तो ये हमारा पहला है, तो पहले पर बनाएंगे, तो पहले पर बनाते हैं।
देखिए पहले हम इन्हें इस तरह से बनाएंगे, दो धागों में से निकालेंगे, फिर से दो, फिर से दो और ये लास्ट में दो में से निकाला, फिर से तीन बार धागा लेंगे। अब ये देखिए एक बचा है हमारा, इस पर भी हम इसी तरह से बनाएंगे। देखिए इस तरह से ये कंप्लीट। देखिए ये केबल हमारी कुछ इस तरह से बनी है, देखिए इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर ये हमारा एक बचा है, ये जो एक बचा है इस पर भी हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये इस तरह से, जैसे ये हमारा यहाँ पर एक था वैसे ही अब हमारा यहाँ पर एक आ गया। पहले हमारे यहाँ पर तीन थे, अब हमारे यहाँ पर तीन आ गए हैं और ये केबल हमारी यहाँ पर थी, अब हमारी ये यहाँ पर आ गई। इस तरह से देखिए क्रोश का निशान बनकर आएगा। अब देखिए यहाँ पर ये हमने डबल क्रोशिया और हाफ डबल क्रोशिया बनाया था, तो अब जो हमने पहले हाफ डबल क्रोशिया बनाया था उसे हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। धागा लेंगे, देखिए इस वाले को हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया था तो इसे हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसे थोड़ा सा ऊपर धागा लूज़ करेंगे और इस तरह से बनाएंगे। एक बार बनाया। अब देखिए इसे हमने डबल क्रोशिया बनाया था तो इसे हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से, सॉरी हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया। धागा लेंगे, ये हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया तो इसके ऊपर हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। धागे को थोड़ा लूज़ रखेंगे, इस तरह से कंप्लीट करेंगे। फिर नेक्स्ट में जाएंगे, इसमें हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, धागा लेंगे, नेक्स्ट में जाएंगे। जो हमारा फ्रंट, जो पहले हमने डबल क्रोशिया बनाया था उसे हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और जो हमने double crow half double crochet बनाया था उसे हम डबल क्रोशिया, देखिए इस तरह से। अब देखिए ये एक बचा है, इस पर हम सिंगल, देखिए इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, हाफ बनाया है, देखिए इस तरह से हमारा बना। अब देखिए यहाँ पर हमारे तीन हैं, अब हम यहाँ पर पहले एक बनाएंगे। देखिए यहाँ पर एक है और यहाँ पर तीन है। अब ये तीन यहाँ चले जाएंगे और ये वाला पार्ट यहाँ पर आएगा, तो तीन में से पहले हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे फर्स्ट पर, इस तरह से। देखिए ये हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया। अब दो बार धागा लेंगे और जो ये वाला डबल क्रोशिया है इन दोनों को हम छोड़ देंगे और इस वाले को हम इस तरह से बनाएंगे। देखिए इस तरह से बनाया, फिर से दो बार धागा लेंगे और इसे बनाएंगे। देखिए इस तरह से ये बन गया। अब हम धागा लेंगे, अब ये वाले को देखिए हम ऊपर से बनाएंगे। पहले हमने ये नीचे से पीछे से बनाया था, इस बार हमने ये वाला पीछे से बनाया, तो अब हम इसे आगे से बनाएंगे।
देखिए अब हम इसे जो हमने ये दो छोड़े थे इन पर बनाएंगे। दो धागों में से निकाला, फिर से दो में से निकालेंगे, फिर से दो, लास्ट में कंप्लीट करेंगे। इसे तीन बार धागा लेंगे और ये हमारा बीच में सेकंड बचा है, इस पे भी हम इसी तरह से बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर पहले हमारे ट्रिपल क्रोशिया थे, तो अब हम यहाँ पर बनाएंगे। जो ये दो हमने छोड़े हैं इन पर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से उठाएंगे एक बार, ये दो हो गए। अब ये हमारा जो तीसरा है इसे बनाएंगे। अब धागा लेंगे एक हम यहाँ पर, सॉरी इसे कंप्लीट नहीं करेंगे, लास्ट में बाद में करेंगे। यहाँ पर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक साथ कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से हमारी ये रो कंप्लीट हुई है। अब हम जो रॉन्ग साइड में आएंगे तो हर एक चेन के अंदर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो चेन ली है, हाफ डबल क्रोशिया, धागा लेंगे, हाफ डबल क्रोशिया। हर एक चेन के अंदर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए रो कंप्लीट करेंगे। इस तरह से राउंड कंप्लीट कर देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। और अब हम इसके देखिए बनाएंगे दोबारा से हम यहाँ पर। देखिए रो कंप्लीट होने के बाद अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन। टर्न करेंगे और देखिए जैसे हमने ये थर्ड रो बनाई थी, थर्ड रो बनाई थी सेम वैसे ही बनाएंगे। दो बार धागा लेंगे और जो ये हमारा डबल क्रो ट्रिपल क्रोशिया इसके ऊपर हम ट्रिपल क्रोशिया ही बनाएंगे। इस तरह से दो दो धागों में से निकालेंगे। ये जो हमने थर्ड रो बनाई थी सेम वैसे ही बनानी है। अब दो बार धा, तीन बार धागा लेंगे। अब देखिए ये दो डबल क्रो, ये हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया था, इसे हम छोड़ देंगे और जो ये वाले डबल ट्रिपल क्रोशिया है इन पर हम बनाएंगे पहले दो में से, फिर से दो, फिर से दो और फिर से दो में। अब फिर से दो बार, तीन बार धागा लेंगे और इस वाले को हम बनाएंगे। सेम जैसे हमने थर्ड रो बनाई थी सेम वैसे ही हम ये अपनी फिफ्थ रो बनाएंगे। फिर से तीन बार धागा लेंगे। अब ये जो हमने दो छोड़े थे इन्हें हम फ्रंट से बनाएंगे। देखिए इस तरह से बनाया, फिर से कंप्लीट किया, फिर से तीन बार धागा लेंगे और हम यहाँ से बनाएंगे। ये कंप्लीट हो गया हमारा केबल। अब हम देखिए यहाँ पर हमने थर्ड रो में तीन बार ट्रिपल क्रोशिया बनाया था, तो अब भी हम तीन बार बनाएंगे। एक हमारा ये है ट्रिपल क्रोशिया और दो ये हमारे केबल के हैं, तो इन्हें हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए दो बार हमने धागा ले लिया है और ये जो हमारे केबल के ट्रिपल क्रोशिया है इन्हें हम बनाएंगे फ्रंट के ट्रिपल क्रोशिया सिंपल। एक बार बनाया, देखिए ये कंप्लीट हुआ। फिर से दो बार धागा लेंगे और एक ये है इसे बनाएंगे।
अब ये हमारा एक बचा है, इसे भी हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। जैसे हमने थर्ड रो बनाई थी सेम वैसे ही हम अपनी ये फिफ्थ रो बनाएंगे। कंप्लीट हुआ। अब देखिए यहाँ पर ये हमने डबल क्रोशिया बनाया है तो इसे हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। इसके ऊपर वाली चेन में हम सिंगल हाफ डबल क्रोशिया, देखिए ये बनाया हमने हाफ डबल क्रोशिया। धागा लेंगे और ये वाला हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया था तो इसे हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से थोड़ा लूज धागा करेंगे, ये बनाया। अब नेक्स्ट में जाएंगे और नेक्स्ट में धागा लेकर हम ये हमारा देखिए डबल क्रोशिया है तो इसके ऊपर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से धागा लेंगे और ये जो हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया इसके ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, थोड़ा सा लूज़ करेंगे और इसे हम कंप्लीट करेंगे। फिर से हम यहाँ पर देखिए ये हमारा डबल क्रोशिया है तो इसके ऊपर हम single crochet sorry half double crochet बनाएंगे। धागा लेंगे, यहाँ पर ये हमारा हाफ डबल क्रोशिया है तो इसके ऊपर हम देखिए लूज़ करके डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से देखिए ये हमारा पैटर्न बना है, देखिए इस तरह से। अब देखिए फिर से हमने ये थर्ड रो में बनाया था, अब हम यहाँ पर तीन बार ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। पहला तो ये है हमारा, दो बार धागा लेंगे, इसे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो, ये तीन बार। फिर से दो बार धागा लेंगे। अब ये जो हमारे दो है ना, इन्हें हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, फिर से एक दो तीन। अब यहाँ पर देखिए फिर से हमारे ये जो हमारे देखिए तीन थे नीचे, अब ऊपर भी तीन आ गए हैं। अब बचे हमारे ये चार, तो इन्हें हम बनाएंगे। तीन बार धागा लिया, जो ये लास्ट के दो हैं इन्हें हम पहले बनाएंगे, इन दोनों को हम स्किप करेंगे, एक दो तीन चार, फिर से तीन बार धागा लेंगे और इसे बनाएंगे, एक दो तीन चार, फिर से तीन बार धागा लेंगे। और अब देखिए यहाँ पर हम थर्ड रो में हमने पीछे से ऐसे बनाया, सॉरी जो ये हमारी थर्ड रो थी ये पीछे से बनाया था, तो अब भी हम यहाँ पर पीछे से बनाएंगे। इस तरह से। अब ये बचा है इसे भी अब देखिए ये लास्ट का बचा है, इसे हम इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया एक बार बनाएंगे। ये कंप्लीट नहीं करेंगे, लास्ट का धागा लेंगे और यहाँ से हम बनाएंगे और ये से हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से हमारा ये पैटर्न बनकर आएगा। देखिए देखिए अब हमारा ये क्लियर दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से हमारा ये पैटर्न बनेगा। तो हम अब ये जो लास्ट रॉन्ग साइड है, इसे हम हाफ क्रोशिया बनाते हुए, हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए रो कंप्लीट करेंगे। देखिए रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और अब हम इसके देखिए यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे और देखिए जैसे हमने ये देखिए थर्ड रो बनाई थी, इसी तरह जैसे हमने ये फिफ्थ रो बनाई थी सेम वैसे ही बनाएंगे। धागा लेंगे और यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमने देखिए यहाँ पर तीन बार हमने ये ट्रिपल क्रोशिया बनाए। अब हम यहाँ पर एक इस पर और दो ये, तो इनके ऊपर हम पहले ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। धागा लेंगे दो बार और यहाँ पर हम देखिए ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो बार धागा लेंगे और ये वाला लेंगे, इस पर बनाएंगे, ये हो गया दो, फिर से दो बार धागा लेंगे और इस पर बनाएंगे तो ये हो गया तीन। तीन बार हमने बना लिया। अब देखिए इनके ऊपर हम इन चारों के ऊपर बनाएंगे तो दो बार तीन बार हमने धागा लिया, पहले हम इन इन दो को स्किप करेंगे और इन दो के ऊपर बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से ये बनाए। अब फिर से तीन बार धागा लेंगे, तीन बार धागा लिया, इसे हम पलट लेंगे और अब हम ये जो दो हमने छोड़े थे पहले इन्हें बनाएंगे। देखिए एक, दो और तीन, कंप्लीट करेंगे, फिर से लेंगे तीन बार धागा। अब ये जो हमारा सेकंड वाला है इसे बनाएंगे इस तरह से, दो में से निकाला, फिर से दो, फिर से दो और फिर से दो। ये देखिए इस तरह से कंप्लीट हो गया। अब हम यहाँ पर देखिए ये एक बचा है तो इसके ऊपर हम एक बार ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। बार बार हमें यही रो रिपीट करते हुए जाना है। ये दो रो जो अब मैंने आपको बताई है तो ये केबल बनता हुआ जाएगा। और अब देखिए यहाँ पर ये हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया था तो अब हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से लूज़ करेंगे, कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बनाया था तो हाफ डबल क्रोशिया आएगा इस तरह से। फिर से यहाँ पर हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया तो यहाँ पर डबल क्रोशिया, फिर यहाँ पर फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर। देखिए ये कंप्लीट हो गया है। अब हम फिर से यहाँ पर देखिए अब हमारे यहाँ पर तीन ट्रिपल क्रोशिया है तो अब हम उन्हें यहाँ पर बनाएंगे। तो यहाँ पर हम एक बार लेंगे, एक बार ट्रिपल क्रोशिया, इस तरह से फिर से यहाँ पर बनाएंगे। देखिए तीन बार धागे लेंगे। यहाँ पर बनाने हैं हमें ट्रिपल क्रोशिया, इनके ऊपर एक दो तीन, और इन चार डबल क्रोशिया के ऊपर हम कली बनाएंगे। तो ये दो छोड़ देंगे, पहले इन पर बनाएंगे, एक बार बनाया, फिर इन्हें बनाएंगे, तीन बार धागा लेंगे और अब हम इन्हें फ्रंट से बनाएंगे, इसे बनाएंगे इस तरह से। देखिए केबल कंप्लीट हुई, देखिए इस तरह से। अब हम दो बार धागा लेंगे और ये जो हमारे तीन बचे हैं इन्हें हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने तीन बार बना लिया, सॉरी इसे लास्ट को कंप्लीट नहीं करेंगे। और यहाँ पर ये हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और इन्हें हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। और रॉन्ग साइड से हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। और देखिए बार बार हम यही दो रो रिपीट करते हुए इसकी लेंथ कंप्लीट करेंगे। लेंथ हम देखिए इसकी आर्म होल तक करेंगे, जितनी हमें आर्म होल रखनी है उतने ही हम इसकी लेंथ कंप्लीट करेंगे। तो अब मैं इसकी लेंथ कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी कि बनकर ये कैसा आया है। तो हम इसे आर्म होल की लंबाई तक बना लेते हैं। देखिए लेंथ हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है। और अब हम देखिए इसे हमने यहाँ पर सत्रह इंच, देखिए यहाँ पर ये सत्रह इंच हमने इसकी लंबाई रखी है। देखिए इस तरह से। अब हम इसमें गले की कटिंग करेंगे तो वो किस तरह से करेंगे देखिए। तो देखिए अगर हम ये पैंट जो हमने बनाए थे इसके पैटर्न ये रो काउंट करेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस और एक ये बत्तीस, थर्टी टू हमने बनाकर कंप्लीट की है, जिसमें हमारी ये लंबाई कंप्लीट हो चुकी है। अब हम देखिए यहाँ पर इसमें देखिए अब इसमें हम बनाएंगे आगे ये गले की कटिंग करेंगे। गले की कटिंग के लिए हम इसे पूरा ही छोड़ देंगे और अब हम जो ऊपर बनाना है उसे बनाएंगे। तो हम यहाँ पर चेन बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए अब हम इसमें चेन बनाना स्टार्ट करेंगे। जो हमारा ये पार्ट है इसे हम इतना ही छोड़ देंगे गले की कटिंग के लिए और अब हम इसे आगे बनाएंगे। तो इसमें हम चेन बनाएंगे, चेन थोड़ी लूज़ ही बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस। देखिए ये बीस चेन हमने बनाई है, ये हमने तीन इंच रखा है। और देखिए यहाँ से हम इस तरह से देखेंगे, देखिए बीस इंच है यहाँ से, और देखिए यहाँ तक, देखिए ये तीन इंच हमने इसकी लंबाई रखी है। अब हम इस पे बनाएंगे, एक चेन हमने ली है और सेकंड चेन के अंदर हम फिर से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से एक बार बनाया, इसे हम इस तरह से टर्न करेंगे चेन के अंदर और इस तरह से बनाएंगे। देखिए इस तरह से ये उल्टी साइड आ गई क्योंकि हमें आगे फिर इस तरफ बनाना है, तो इसे हम रॉन्ग साइड से बनाएंगे। और इसमें देखिए हम यहाँ पर ये जो हमें दिखाई देगा तो यहाँ पर बनाएंगे सिंगल क्रोशिया, फिर से नेक्स्ट चेन में जाएंगे, नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया, फिर से नेक्स्ट चेन में। तो इस तरह से हर एक चेन के अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाते हुए यहाँ तक आएंगे। देखिए यहाँ तक बना लेते हैं। देखिए बनाते हुए हम यहाँ तक आ गए हैं और ये देखिए इस तरह से हमारी ये पट्टी बनी है। अब हम यहाँ पर देखिए जब हमारी ये सिंगल क्रोशिया की रो आएगी तब हम यहाँ पर एक बार बनाएंगे। देखिए इस तरह से ये देखिए यहाँ पर हमारे हमने ये डबल क्रोशिया की रो बनाई थी तो यहाँ पर हम दो बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, एक बार और बनाया, फिर से यहाँ पर एक बार है तो यहाँ पर हम एक बार बनाएंगे। यहाँ पर ये देखिए डबल क्रोशिया की रो है तो यहाँ पर दो बार बनाएंगे। तो इस तरह से बनाते हुए हम ये राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से तो राउंड बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो चुका है और अब हम यहाँ पर दो चेन लेंगे और टर्न करेंगे। देखिए ये जो हमारे दो धागे दिखाई देंगे, देखिए ये वाले, इन दो धागों में से हम एक धागे पर बनाएंगे। देखिए ये वाला, देखिए एक तो ये फर्स्ट है और ये सेकंड, हम इस सेकंड वाले पर बनाएंगे हाफ डबल क्रोशिया। जब हम रॉन्ग साइड होंगे तो हम बनाएंगे सिंगल क्रोशिया की रो और जब हम राइट साइड में आएंगे तो हम हाफ डबल क्रोशिया की रो बनाएंगे और एक धागे से बनाएंगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए हर एक चेन के अंदर हम इस तरह से double crochet, half double crochet बनाएंगे। देखिए इस तरह से ये एक चेन हमारी देखिए इस तरह रह जाएगी और हम सेकंड चेन के अंदर बनाएंगे और बनाकर ये रो कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से बनकर आया है। अब फिर से हम इसमें यहाँ पर एक चेन लेंगे क्योंकि रॉन्ग साइड में हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे तो एक चेन लेंगे।
अब देखिए यहाँ पर हम ये जो हमारा देखिए फ़र्स्ट चेन है, इन दो धागों में से जो ये फ़र्स्ट चेन है यहाँ पर बनाएंगे हम सिंगल क्रोशिया। इस तरह से रॉन्ग साइड में हम इस पर बनाएंगे और राइट साइड में हम इस पर बनाएंगे। तो अब हम इस पर बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। इस तरह से हर एक चेन के अंदर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से बनाते हुए हम ये राउंड कंप्लीट करेंगे और जब हम राइट साइड में आएंगे तो यहाँ पर देखिए इस चेन के अंदर, देखिए जब हम राइट साइड में आएंगे तो इस चेन के अंदर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से बनाते हुए हम थोड़ा सा इसे बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं इतना सारा, जिससे हमारे मुड्ढे जुड़ जाएंगे। तो उतना बनाकर हम कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आपको आगे बताएंगे। देखिए फ्रेंड्स, लेंथ हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और कंप्लीट होने के बाद देखिए इसका लुक कुछ इस तरह से आया है। और अब देखिए इसमें हमने इसकी चेस्ट कितनी रखी है। देखिए यहाँ पर ये हमारा पंद्रह इंच बनकर आया है। देखिए ये यहाँ से देखिए, और थोड़ा सा ये स्ट्रेचेबल भी बना है। ये देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक देखिए पंद्रह इंच इसकी चौड़ाई आई है और इस तरह से ये हमारा बनकर कंप्लीट हुआ है। और देखिए कितना प्यारा हमारा ये पैटर्न बना है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.